असलाम अलेकुम गाइस वल्कम बैक टू एन अधर विलोग उमीद करता हूं आप सब ख्यारत से होंगे अच्छा जी गाइस अब हम आगे हैं ग्रॉसरी करने कुछ चीजें घ्रीजनी थी यह सारे रोमेट्स ने टीक है टीन रोमेट्स है तो इन्होंने कुछ ग्रॉसरी करनी अपनी चीजें पूरी करनी थी तो यार यहां पहुंचने के बाद जा मैंने फलों और सब्सक्राइब की कीमते देखी तो मेरे तो तोते उड़ गे यार मतलब क्या मतर्क 25 दिरम पर केजी मिल रहे हैं खैर हम अपनी जरूरत की अशिया आखर इदने लाग पड़े थे तो यहां पर एक चीज बहुत अच्छी लगी के फ्रूट्स और वेजिटेबल इसली अवेलेबल थे और हर प्रोड़क्स के साथ उसकी प्राइस भी मेंचन थी और जब आप पक्सान से ने ने दुबई आते हैं तो आपको हर चीज महंगी लगती है जब आप दुबई की कृन्सी को प्राइस में करकर देखते हैं कि इस चीज की यह प्राइस है तो आपकو प्राइस ज्यादा लगती है लेकिन जब आप यहां पर रहा бол introdu há आपको प्रैसिस ज्यादा नहीं लगती इस्पीट पुटाटो यह क्या है जी वेतनाम चीको वेतनाम चीकू जीकू जी वे चीजान चेक करो यार यार इते तो नो साधा कुछ मिल देगा है काजू सारे ड्राइब रोड्स बदाम शाम सारे अंजीर जर प्रैस्य और इजीर ठॉड्स सौथ एफरिकान आबी यह प्रैस्यर खूड्स अच्छा शर्षा ओए वह रभा यार ये क्या है मुझे निए बता यार कमेंड में बताओ ये क्या क्या चीज निया है समझ नहीं हां दी वो लो जी चेक करो तेरा दिरम दे यार कोई मुझे अपने घर जाना है मुझे अपने घर जाना है यार इतर देखो आम की कितनी किसमें यार मैंगो राउंड कीनिया कीनिया था अंबे अच्छा मैंगो ओवेसी एजिप्ट यह मिसर काम है अच्छा दोस्तों अब मैं अपने कजन का इंटर्व्यू लेने लगा हूं अच्छा ही कजन आगा जबाए क्या हाँ अपने है अच्छा दोस्तों यहां जब रॉम कैसा चलता है अच्छा है कितने अच्छा थे इतर है न साल होगे 30 जह इन साल होगे सफील और यहां पे अच्छी है है यह शर्रसा और कॉन सी श्मनिये अच्छी करेंगे रोड़ी दिन बहुत अच्छा है जा बस गर्मी तरकी तोरी पुरी है बागी साम अच्छा है यहां पर साराज व्याव फ्रोजन मीट मिल सकता आपको कीमा मटन चिकन सब कुछ मिलेगा हुआ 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 है तक मैं तरहाए हुआ है आपको कि अच्छा है जावची अच्छा है यह थो फटक दो रॉपाए हुआ तो कि अच्छा है वहा रहा है अपने फुटल की तरफ बिल्डिंगे बहुत अची है और सारे रोल्स को फॉलो करते हैं तो अभी यहां से जाने लगए हैं अपनी बिल्डिंग की तरफ और गर जागे थोड़ा रेस्टरस्ट करेंगे फिर जबाँ सुएंगे ताइम बहुत ज्यादा हो रहा है अच्छा दोस्तों यहां पर मैं आपको बताता चलूँ कि जो नहाने वाला पानी होता है वो बहुत गरम आ रहा होता है तुमाम टैप्स में तो लोग यहां पर एसी के नीचे पानी रख देते हैं और पीने वाला पानी भी वो पाहिट से खरीद कर यूज करते हैं और उसको एसी के आगे रख देते हैं ताके ठंडा हो सके और उसको इसली पी सके अच्छा तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो लाइक शियर और कमेंट करना मत भूलेगा और चैनल को सब्स्राइब भीका लिजेगा